सरजन ले है, विसरजन परले है, दोनों चंदो मै है, ये संसार चंदों के वलयों में गतीमान है, ये शंक हडपा सब्वेता के दोला विरा नगर में मिले हैं, इन्हें खोल कर क्या देखा गया होगा, रचना और विनाश का एक विसमेकारी सूत्र? जहां तक परिवर्तन का संबंद है, उसको भी हम भारतिय द्रश्टी से समझ ले हैं, स्वयम परिवर्तन शब्द ही ये बता रहा है, परी चारों और से वर्तन होना, अर्थार गोलाकार, वर्तुलाकार, रेखाकार नहीं, ये वर्तुलाकार जीवन क्या स्वरूर, शायद उस पक्षी को अच्छी तरहे मालूम है, जो अपना घोंसला भी वर्तुलाकार बनाता है, उस पक्षी के अंदर एक अंतर द्रिष्टी है, कि अंडे को भी गोल होना है, इसलिए घोंसले को भी गोल होना है, और इसलिए विकास का क्रम गोल ही है, वर्तुलाकार ही है, लेकिन सर यह सर्कुलर होने के साथ साथ, प्रकर्ती में कभी भी पुन्रावर्ति नहीं होती, इसलिए सर्कुलर का यह मतलब नहीं है, कि जैसा था वैसा का वैसा दुबारा हो जाएगा, वो गोला कार होते हुए भी शंखा कार आगे बढ़ता है, यह भी एक गोला है, लेकिन अगला भ प्रकर्ति नहीं होती है, बहुत सारी चीजों के साथ चक्र शक्र बोलने लगे हुए, किसी मान्यता या ईश्वर के प्रती अंध विश्वास ने नहीं, प्रकर्ती के प्रत्यक्ष दर्शन ने वैदिकों को अनंत की और बौद्धों को शुन्नी के अनुभूती कराई थी, अनंत या शुन्ने जिसे इन में से एक की भी अनुभूती हो गई, वही योगी हो गया, समाधिस्त हो गया